हाय, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। जैसे कि आप सभी को पता ही है कि इससे पहले जो है मैंने एक वीडियो बनाकर आपको जानकारी दिया था कि अगर आपके पास भी नेट से डाउनलोड करके आइडेंटिटी कार्ड बनाया हुआ आधार कार्ड है तो जो है कहीं एडमिसेबल नहीं होगा, आप उसको कहीं लगा नहीं सकते हैं, ठीक है। तो उस कंडीशन में आपको बताया था कि जो आपका आधार कार्ड बाई पोस्ट आता है, जैसे कि इस तरह से पीवीसी कार्ड पे आता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे होंगे, तो इस तरह से जो है कार्ड आपको ऑर्डर करना पड़ेगा, तभी जाकर जो है आप किसी ना किसी कार्यालय में या फिर एग्जाम देने जा रहे हैं तो वहाँ पे आप इसको लगा सकते हैं जहाँ पे एडमिसेबल किया जाता है, मतलब कि इससे आपका काम चल जाता है। अगर आपके पास ये नहीं है और नेट से आपने ये आधार कार्ड डाउनलोड किया हुआ है और उसका आइडेंटिटी कार्ड बनाकर साइबर कैफ़े से आप ले कहीं भी लगवा रहे हैं तो उसको जो एडमिसेबल नहीं किया जाएगा, क्योंकि सरकार को ऐसा लगता है कि जो भी नेट से डाउनलोड किए जाते हैं उसमें किसी ना किसी तरह के एडिट करके आइडेंटिटी कार्ड बना दिए जाते हैं और कहीं ना कहीं मतलब धोखाधड़ी किया जाता है। लेकिन ये जो आधार कार्ड होता है ना, बाई पोस्ट आता है प्रिंट करके, जिसमें जो भी आपके आधार के UIDAI के डेटा में डेटा रहता है ना, वही इस पर मेंशन रहता है, किसी प्रकार का आप इसमें अपडेट खुद से नहीं कर सकते हैं। अब देखिए, इसी को देखते हुए जो है सरकार की तरफ से एक बहुत बड़ी अपडेट आई हुई है, मतलब इसको वैलिडेट करने के लिए। मान लीजिए आप में से काफ़ी सारे लोग कह रहे थे कि इसको हम वैलिडेट कैसे करेंगे, तो वैलिडेट करने के लिए एक मतलब मोबाइल एप्लीकेशन का जो है बहुत पहले से लॉन्चिंग किया गया है, जिसके माध्यम से किसी के पास कोई आधार कार्ड है जिसको आप वेरीफाई करना चाहते हैं कि वाकई में आधार कार्ड सही है कि नहीं है, तो आप उसको वेरीफाई कर सकते हैं। साथ ही साथ मान लीजिए आपके पास आधार कार्ड है तो ज़रूर उसको वेरीफाई कर लेना चाहिए कि उसमें जो डेटा है वो सही है कि नहीं है, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी वगैरह वगैरह उसमें लिंक है कि नहीं है, उसको भी आप वेरीफाई कर सकते हैं। देखिए, इसके लिए अगर आप चाहें तो Laptop से भी कर सकते हैं, Desktop से भी कर सकते हैं। आपके पास मोबाइल है तो उसमें एक एप्लीकेशन आएगा, उससे भी इंस्टॉल करके आप कर सकते हैं, या फिर आपके पास आईफोन है तो उससे भी आप कर सकते हैं। सारा हम चीज़ आपको बताएंगे कैसे करना है, क्या करना है, तो इस वीडियो में आप शुरू से अंत तक लेकर बने रहिएगा। देखिए, सबसे पहले आपको हम बता दें कि UIDAI की तरफ से एक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है जिसका नाम है आधार QR code scanner. इसको आप प्ले स्टोर से, अगर आप एंड्रॉयड यूज़र हैं तो प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेंगे, जैसे कि यहाँ पे देख रहे होंगे इस तरह का एप्लीकेशन होता है। अगर आप आईफोन चलाते हैं तो आप App Store से इसको डाउनलोड कर सकते हैं, और आप Desktop में और Laptop में इंस्टॉल करना चाहते हैं तो मैंने एक आर्टिकल लिखा हुआ है जिसमें सारा जानकारी क्लियर करके बताया हुआ है, उसके माध्यम से आप उसको डाउनलोड करके अपने Laptop में, Desktop में भी जो कैमरा होता है उसके माध्यम से आप इसको वेरीफाई कर सकते हैं। और वेरीफाई करने के लिए देखिए क्या होता है, सबसे पहले मान लीजिए हम मोबाइल से ही बता देते हैं, आप बाकी चीज़ों पे इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो एंड्रॉयड मोबाइल मेरे पास है तो हम प्ले स्टोर से सबसे पहले देख सकते हैं कि इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करने के बाद आपको इसको इंस्टॉल करना है, इंस्टॉल करके ओपन करना है। ओपन करने के बाद कुछ अलाउ करने के लिए बोलता है, जिसको आपको अलाउ कर देना है, और उसके बाद आपका जो कैमरा है वो चालू हो जाएगा, ठीक है, जैसे कि आप यहाँ पे स्क्रीन पर देख रहे होंगे। अब कैमरा चालू हो जाता है तो यहाँ पे देखेंगे कि इस आधार कार्ड पे जो है QR code यहाँ पे दिया गया है, आप यहाँ पे देख रहे होंगे, ठीक है। तो इसको क्या करना होता है, कैमरा से स्कैन करना होता है। जैसे ही आप स्कैन करेंगे तो आपका जो आधार कार्ड पे जो भी डेटा है ना वो सारा यहाँ पे मतलब इस तरह से वेरीफाई हो जाएगा, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे।
तो एक बार अपना आधार कार्ड जरूर वेरीफाई कीजिएगा, फिर किसी का फॉर्म भर रहे हैं, कुछ डेटा मिसमैच हो रहा है तो उससे उस कंडीशन में भी आप इसको वेरीफाई कर सकते हैं, ठीक है। और इसका मेन मकसद यही है। साथ ही साथ आपको बता दें कि क्यूआर कोड स्कैनर बहुत सारे ऐसे मोबाइल एप्लीकेशन है जिसका इस्तेमाल करने से आपको बचना है, क्योंकि ये जो है UIDAI की तरफ से ऑफिशियल जो है ऐप लॉन्च किया गया है केवल आधार कार्ड का जो क्यूआर कोड होता है उसको वैलिडेट करने के लिए, ठीक है। तो आप इसको मतलब वैलिडेट कर सकते हैं और यही मतलब ये जो क्यूआर कोड एप्लीकेशन है ना वही आ, आ, मतलब वैलिडेट करेगा। UIDAI की तरफ से प्रिंट करके पीवीसी कार्ड भेजा गया है और जिस पे आपका क्यूआर कोड मेंशन है उसी को ही वैलिडेट करेगा, ठीक है, दूसरा किसी को नहीं करेगा। तो इस तरह से आप इसको कर सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको दिखाया, इंस्टॉल करना है, स्कैन करना है, इसको वैलिडेट करना है। यहाँ पे एक और फीचर्स होता है, आप अपने मोबाइल नंबर को डालकर यहाँ पे क्लिक करके अपने मोबाइल नंबर को डालकर यहाँ पे मोबाइल नंबर को और ईमेल आईडी को भी वैलिडेट कर सकते हैं, वेरीफाई कर सकते हैं कि आपका मोबाइल नंबर इसमें लिंक है कि नहीं है। तो ये मतलब फीचर्स है जो कि बहुत ही बढ़िया है। तो ये छोटा सा जानकारी था जो मैं आपको बताना चाह रहा था। आ, कोई आपके साथ फ्रॉडिंग करने की कोशिश कर रहा है या फिर धोखाधड़ी करने की कोशिश कर रहा है तो आप उस जगह पे इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, वेरीफाई कर सकते हैं, वैलिडेट कर सकते हैं कि वाकई में ये आधार कार्ड जो है सही है कि नहीं है। इसके लिए मैंने एक आर्टिकल लिखा हुआ है, उस आर्टिकल को आप नहीं पढ़े हुए हैं तो आपको हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रहे हैं, जाकर उस आर्टिकल को पढ़िएगा, वहाँ से आप मोबाइल एप्लीकेशन वगैरह वगैरह सब कुछ डाउनलोड कर सकते हैं और इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप जहाँ भी रहें सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।